Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 28 March 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपनी नेशनल न्यूज़ से शुरू करते हैं कि भारत बांग्लादेश में तीस्ता नदी पर आगे बढ़ी बात। जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय यात्रा पर बांग्लादेश ही गए हैं, आज उनका दूसरा दिन है और इसमें कई समझौते और भी होने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को कहा कि उन्होंने बांग्लादेश को अपनी, बांग्लादेश की अपनी समकक्ष शेख हसीना के साथ फलदायी बातचीत की है। उन्होंने द्विपक्षीय संबंधों की पूर्ण समीक्षा की और आर्थिक व सांस्कृतिक रिश्तों को मजबूत बनाने के रास्ते पर चर्चा की है। दोनों नेताओं के बीच तीस्ता नदी जल बंटवारे के मुद्दे पर भी बातचीत हुई है। मोदी ने सभी संबंधित पक्षों से परामर्श करके समझौते को अंतिम रूप देने की कोशिश करने की बात दोहराई है। दोनों प्रधानमंत्री ने ढाका और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच एक नई यात्री, यात्री ट्रेन का भी उद्घाटन किया है। द्विपक्षीय सहयोग के विभिन्न क्षेत्रों में पाँच सहमति पत्रों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। बांग्लादेश यात्रा के दूसरे दिन मोदी ने पहले शेख हसीना के साथ एकांत में वार्ता की और उसके बाद प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता जो एक घंटे से भी अधिक समय तक चली। मोदी ने ट्वीट करके बताया कि भारत और बांग्लादेश ने आपदा प्रबंधन, खेल एवं युवा मामलों, व्यापार और तकनीक जैसे प्रमुख क्षेत्रों में एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी व प्रधानमंत्री हसीना ने स्वास्थ्य, व्यापार, संपर्क, ऊर्जा, विकास के क्षेत्र में सहयोग और कई अन्य क्षेत्रों में हुई प्रगति पर विचार विमर्श किया है। भारतीय विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने बताया कि भारतीय पक्ष ने बांग्लादेश की ओर से लंबित फेनी नदी के जल बंटवारे के लिए मसौदे को जल्द अंतिम रूप देने का अनुरोध भी किया है। नेक्स्ट न्यूज है कि म्यांमार की सेना ने खेली खून की होली। म्यांमार की सेना ने सशस्त्र बल दिवस के मौके पर सारी हदें पार कर दी और लोकतंत्र की मांग कर रहे प्रदर्शनकारियों के साथ खून की होली खेली। देश भर में कई जगहों पर प्रदर्शनकारियों पर गोली बरसाई गई, जिसमें 114 लोगों की मौत हो गई। इसमें कुछ बच्चे भी शामिल हैं। दक्षिण पूर्व एशिया देश में सैन्य तख्तापलट के बाद शनिवार सबसे अधिक खून खराबे वाला दिन रहा। तख्तापलट के विरोध में गत 1 फरवरी से जारी प्रदर्शन में अब तक 400 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। म्यांमार में प्रदर्शनकारियों पर शनिवार को जब गोलियाँ बरसाई जा रही थी, उसी समय राजधानी नेपिता में सैन्य दिवस के मौके पर आयोजित परेड के दौरान सैन्य शासक वरिष्ठ जनरल मिन आंग ने कहा कि सेना लोगों की सुरक्षा करेगी। सरकारी टेला-, टेलीविजन ने शुक्रवार को आगाह किया था कि प्रदर्शनकारियों को गोली मारी जा सकती है।
नेक्स्ट न्यूज़ है कि शिखर सम्मेलन के लिए बाइडेन ने मोदी को, मोदी का किया, मोदी को किया आमंत्रित। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत विश्व के 40 नेताओं को जलवायु परिवर्तन से निपटने पर वार्ता के मकसद से होने वाले नेताओं के शिखर सम्मेलन के लिए आमंत्रित किया है। डिजिटल तौर पर आयोजित होने वाली इस सम्मेलन का उद्देश्य जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए ठोस कदम उठाने के आर्थिक लाभ एवं महत्व को रेखांकित करना है। दो दिवसीय सम्मेलन 22 और 23 अप्रैल को आयोजित किया जाएगा और इसका सीधा प्रसारण होगा। व्हाइट हाउस ने शुक्रवार को कहा कि यह ग्लासगो में इस साल नवंबर में होने वाले संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के मार्ग में एक मील का पत्थर होगा। मोदी के अलावा चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, जापान के प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा, ब्राजील के राष्ट्रपति जेर बोल्सोनारो, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो, इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू, सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन समेत 40 नेताओं को शिखर सम्मेलन के लिए आमंत्रित किया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि मई जून तक निजी हाथों में होगी एयर इंडिया। मई जून तक एयर इंडिया के निजीकरण की प्रक्रिया पूरी हो जाने की उम्मीद है। कई बोलीकर्ताओं ने एयर इंडिया को खरीदने के लिए रुचि दिखाई है और उनमें से कुछ को शॉर्टलिस्ट भी किया गया है। विमानन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने शनिवार को यह बात कही है। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि एक बैठक में यह निर्णय हुआ है कि एयर इंडिया के लिए फाइनेंशियल बिड चौंसठ दिन में पूरी कर ली जाएगी। एयर इंडिया पर अब भी साठ हजार करोड़ रुपए का कर्ज है। पुरी ने कहा कि पवन हंस की विनिवेश प्रक्रिया भी आगे बढ़ रही है, इस दिशा में भी जल्द प्रगति दिखेगी। कोरोना काल में हवाई सेवाओं पर उन्होंने कहा कि संक्रमण की दूसरी लहर के कारण सौ फीसदी संचालन नहीं हो पा रहा है। मार्च के आखिरी से भी सभी विमानन सेवाएं बहाल करने की तैयारी थी, हालांकि अभी स्थिति फिर मुश्किल हुई है। नेक्स्ट न्यूज़ है, अमेरिका को चुभ रही अपनी कंपनियों पर डिजिटल टैक्स। विदेश, विदेशी ई कॉमर्स कंपनियों के लिए भारत का डिजिटल टैक्स या इक्वलाइजेशन टैक्स अमेरिका को चुभ रहा है। अमेरिका के व्यापार विभाग ने इसके विरोध में भारत के खिलाफ कार्रवाई का प्रस्ताव रखा है। प्रस्ताव में अमेरिका आने वाली कई भारतीय वस्तुओं के शुल्क में बढ़ोतरी की सिफारिश की गई है। इस पर अमेरिका की सरकार कदम उठाने को राजी हो जाती है तो कई भारतीय वस्तुओं का निर्यात प्रभावित हो सकता है। इस बीच वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय ने कहा कि अमेरिका के प्रस्ताव की जांच की जाएगी। देश के कारोबारी हितों को ध्यान में रखते हुए जरूरी कदम उठाए जाएंगे। इस संबंध में सभी संबंधित पक्षों के विचार विमर्श लिए जाएंगे। नेक्स्ट पेज है एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में पहला आर्टिकल है केंद्र बनाम दिल्ली सरकार के अधिकार, और ये आर्टिकल लिखा है संजय गुप्ता, जो कि Dainik Jagran के एसोसिएट एडिटर हैं।
पिछले सप्ताह संसद में दिल्ली के उपराज्यपाल के अधिकारों को लेकर एक विधेयक पारित हुआ। इसमें दिल्ली के उपराज्यपाल के अधिकार पहले से कहीं स्पष्ट किए गए हैं। हालाँकि समय समय पर दिल्ली की ओर दिल्ली को और अधिकार देने और उसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग हो रही है, लेकिन देश की राजधानी होने के कारण केंद्र ने उसके अधिकार सीमित ही रखे हैं। उपराज्यपाल से उनके ज़रिए ही दिल्ली के शासन को संचालित किया गया है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के रूप में दिल्ली के उपराज्यपाल के पास राज्यपालों की अपेक्षा अधिक शक्तियाँ हैं। अन्य राज्यों की तरह दिल्ली के पास पुलिस, कानून एवं व्यवस्था और भूमि संबंधी अधिकार नहीं है। हालाँकि दिल्ली के पास विधानसभा है, मगर वह इन तीन विषयों से जुड़े कानून नहीं बना सकती है। दिल्ली सरकार के पास मुख्यतः शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवहन, पेयजल व्यवस्था से संबंधित अधिकार हैं। दिल्ली की सफ़ाई व्यवस्था और कुछ अन्य अधिकार उसके नगर निगमों के पास हैं। यदि दिल्ली के उपराज्यपाल को और अधिकार देने वाले विधेयक कानून का रूप लेता है तो उनकी शक्तियाँ और बढ़ जाएँगी। अब यदि दिल्ली सरकार या उनकी कैबिनेट की ओर से कोई प्रशासनिक फैसला लिया जाएगा तो उसमें उपराज्यपाल की मंजूरी आवश्यक होगी। उसके साथ ही दिल्ली विधानसभा के पास उपराज्यपाल की सहमति के बिना प्रशासनिक प्रभाव वाला कोई कानून बनाने का अधिकार नहीं होगा। चूँकि यह स्थिति दूसरे राज्यों में नहीं है, इसलिए यह सवाल उठेगा कि जनता की ओर से चुनी गई अन्य सरकारों और दिल्ली की राज्य सरकार में इतना फ़र्क क्यों? देश के अन्य राज्यों की आबादी दिल्ली से कहीं कम है, जैसे मिजोरम और त्रिपुरा, फिर भी उन्हें दिल्ली के मुकाबले कहीं अधिक अधिकार प्राप्त हैं। मोदी सरकार बड़े और साहसिक फैसलों के लिए जानी जाती है। उसमें जीएसटी लागू करना, योजना आयोग की जगह नीति आयोग स्थापित करना, अनुच्छेद 370 खत्म करने जैसे साहसिक फैसले हैं। आखिर वह ऐसा कोई फैसला क्यों नहीं ले सकती जिससे दिल्ली समेत अन्य केंद्र शासित राज्यों की जनता द्वारा चुनी गई सरकारें उसी क्षमता से काम कर सके, जैसे राज्यों की सरकारें करती हैं। ऐसे किसी फैसले से कुल मिलाकर आम जनता को ताकत मिलने के साथ ही संघीय ढांचे को भी मजबूती मिलेगी। नेक्स्ट आर्टिकल है मनुष्यों का आधुनिक मुक्ति मार्च। ये एक हास्य व्यंग पर लिखा गया आर्टिकल, तो इसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट है कि बांग्लादेश से दोस्ती। प्रधानमंत्री की बांग्लादेश यात्रा को ममता बनर्जी समेत कुछ और नेताओं ने जिस तरह बंगाल के विधानसभा चुनाव से जोड़ने की कोशिश की है, वह एक तरह से विदेश नीति को दलगत राजनीति की संकीर्ण नज़र से देखने की कोशिश ही है। यदि प्रधानमंत्री ने बांग्लादेश यात्रा के दौरान वहां के हिंदू धार्मिक स्थलों का दौरा किया तो यह कोई नई अनोखी बात नहीं है। ऐसा करने करके उन्होंने केवल बांग्लादेश के हिंदू समुदाय को संबल देने की ही कोशिश नहीं की, बल्कि वहां की सरकार को परोक्ष रूप से यह संदेश भी दिया है कि उसे अपने यहाँ के अल्पसंख्यकों की चिंता करनी चाहिए।
वास्तव में उन्होंने हिंदू धार्मिक स्थलों का दौरा कर अपनी राजनीति सूझबूझ का ही परिचय दिया है। उनके इस दौर को बंगाल चुनाव से जोड़ने का औचित्य इसलिए नहीं क्योंकि बांग्लादेश ने अपनी स्वतंत्रता के पचासवें वर्ष पर भारतीय प्रधानमंत्री को आमंत्रित करने का फैसला बहुत पहले कर लिया था। प्रधानमंत्री ने वहां जाने का निश्चय कर करके केवल बांग्लादेश से भारत की मित्रता को ही मजबूती नहीं प्रदान की है, बल्कि यह भी दर्शाया है कि पड़ोसी राष्ट्र उनकी प्राथमिकता में है। अपने पहले कार्यकाल में उन्होंने सबसे पहले भूटान जाना तय किया था। दूसरे कार्यकाल के प्रारंभ में वो मालदीव गए थे और कोरोना संकट के बाद वो अपनी पहली विदेश यात्रा पर बांग्लादेश गए हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है स्पोर्ट्स पेज की कि इस बार आईपीएल में नहीं होगा सॉफ्ट सिग्नल। बीसीसीआई ने अहम फैसला लेते हुए पिछले कुछ समय से चर्चा में रहे सॉफ्ट सिग्नल के नियम को 9 अप्रैल से शुरू होने वाली आईपीएल से हटा दिया है। साथ ही अब थर्ड अंपायर मैदानी अंपायर के नो बॉल और शॉर्ट रन के निर्णय को भी बदल सकेगा। बीसीसीआई ने इस नियम को इसलिए भी हटाया है क्योंकि इंग्लैंड के खिलाफ सीमित ओवर सीरीज में अंपायर के कई फैसले भारत के खिलाफ गए थे। इस पर कप्तान विराट कोहली ने भी निराशा जताई थी और कहा था कि सॉफ्ट सिग्नल को हटा देना चाहिए। तो ये आज का यानी 28 मार्च 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।